धन्य है वे जो मन के दीन हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। धन्य है वे जो शोक करते हैं, क्योंकि वे शांति पाएंगे। धन्य है वे जो नम्र हैं, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। धन्य है वे जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वे तृप्त किए जाएंगे। धन्य है वे जो दयावंत हैं, क्योंकि उन पर दया की जाएगी। धन्य है वे जिनके मन शुद्ध हैं, क्योंकि वे परमेश्वर को देखेंगे। धन्य है वे जो मेल कराने वाले हैं, क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वह एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, वह एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुच्छ जानेगा। तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। मैं तुमसे कहता हूं, अपने प्राण के लिए यह चिंता ना करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और ना अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे। क्या भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर नहीं? आकाश के पक्षियों को देखो, वे ना तो बोते हैं ना काटते हैं और ना खत्तों में बटोरते हैं, फिर भी तुम्हारा स्वर्गीय पिता उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे अधिक मूल्य नहीं रखते? तुम में कौन है जो चिंता करके अपनी अवस्था में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है? और वस्त्र के लिए क्यों चिंता करते हो? जंगली सोसनों पर ध्यान करो, वे कैसे बढ़ते हैं, ना तो परिश्रम करते और ना काटते हैं। तो अभी मैं तुमसे कहता हूं, सुलेमान भी अपने सारे विभाव में उनमें से किसी के समान वस्त्र पहने हुए नहीं।
If God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you, O you of little faith?
और मेह बरसा, बाढ़ें आई, आंधियां चली और उस घर पर टक्करें लगी, परंतु वह नहीं गिरा, क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर डाली गई थी।
प्रभु, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। मैं चाहता हूं कि तू शुद्ध हो जाए।
You know, this COVID-19 reminds me a lot of what it was in Jesus' day for those who are lepers. If somebody is diagnosed with leprosy, you cannot come near, whoever's around the person must be quarantined for a while to see whether they catch the leprosy. And then not only that, the lepers themselves are kept aside in a leper's colony, right? No one can touch them. And that's why when Jesus came to the leper and the leper says, Lord, if you are willing, you can make me clean. The very first thing, this is our Lord Jesus. It's so beautiful. The leper just said, you can speak the word. You can make me clean. Didn't say touch me, but Jesus touched him. I said, Jesus touched him. We do not know how long he has been without human touch. He longed for his children. That's why I did the video. He probably longed for his family, but not only family, no one has touched him. No one dared to touch him. Jesus touched him. Amen? Now watch this. Jesus didn't catch what the leper had. The leper caught what Jesus had. If you were blessed by this video, please feel